हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें Study IQ IAS हिंदी नमस्कार दोस्तों अभी हम लोग बाचित कर रहे हैं International Cricket Council के द्वारा शुरू कियेगे Stop Clock Rule के बारे में यह क्या नियम कहते हैं और नियमों में क्या कुछ महत्वपूर्ण बाते हैं इसको हम लोग एक एक करके देखेंगे सबसे बरी बात यह है कि ODI यानि One Day International Cricket Matches और T20 Matches में यह नियम लागू किये जाएंगे Stop Clock Rule के संदर में पहली महत्वपूर्ण बात यह आपको समझनी है कि सीमित ओवर वाले अंतराश्टी मैचों में यह नियम लागू किये जा रहे हैं कहने का मतलब यह हुआ कि Test Matches में इन नियमों को लागू नहीं किया जा रहा है इसके अलावा T20 और एक दिवस्टी अंतराश्टी मैच में यह नियम लागू हो ही जाएंगे निशी तोर पर दिसंबर 2023 में प्रिवगात्म किस तर पर इसे शुरू किया गया था और प्रती ODI मैच में 20 मिनट की बजट इसके जर्ये होने की संभावना देखी जा रही है एक जून 2024 से ये नियम पूरी तरीके से मैंडेटरी तोर पर लागू किये जाएंगे इन नियमों को एके करके देखें तो पहली बात यहां पर यह है कि पिछले ओवर की समापती के एक मिनट के भीतर नया ओवर शुरू करना होगा इसके अलावा प्रिकेट मैदान पर इलेक्ट्रोनिक क्लॉक लगाने क्लॉक का स्टार्टिंग समय अमपायर द्वारा तैय करने यदि एक मिनट की शर्त को पूराग नहीं किया गया तो बल्ले बाजी करने वाली टीम को ऐसे हर मिसिंग आउट के लिए पांच रन देने की बात की गई है इसके अलावा इससे जुरे हुए जो महत्वपुन अपवाद है उसमें पहली बात है जब ओवर्स के बीच नया बल्ले बाज आता हो जब अधिकारिक ड्रिंग अंतराल लिया गया हो जब अमपायरों ने मैदान पर किसी बल्ले बाज या फिल्डर की चोट का उपचार करने की सुक्रिती दी हो और ऐसी कोई भी वजह जिससे समय बरबाद हुआ हो और वह फिल्डिंग साइट के नियंतरन के बाहर हो इन सब ही को अपवाद के इंतरगत शामिल किया गया है इसके अलावा एक जो कंसर्ण दिखा जा रहा था कि फिल्डिंग टीम में अक्सर रननीती बनाने के लिए अधिक समय पाने और हल डिलीवरी के बाद फिल्ड प्लेस्मेंट बदलने के लिए कारवाही को धीमा करने की कोशिश कर रही थी इसी के एवज में ये स्टॉप क्लॉक रूल लाए गया है और अब तक टीम और कप्तान को केवल आर्थिक रूप से डंडित किया जा सकता था जो इस प्रथा को रोकने में उतना कारगर नहीं थे इस बिहाफ में स्टॉप क्लॉक रूल निश्ची तॉप पर फाइदमन साबित हो सकता है तो इस महत्वपून इंफॉर्मेशन के साथ ही यह भी जान लीजिए कि यदि आप P2I 2020 में एडमिसन लेना चाहते हैं दिलीप लाइफ कोर्ट का इस्तमाल करते हुए मात्र 23,999 रुपे में इस कोर्स को जोइन कर सकते हैं सुबह आठ बज़े से 20 मार्ट से यह कोर्स शुरू हो रहा है और निशित और पर यह कोर्स GS की कम्प्लीट तियारी के लिहाज से आपके लिए फाइदमन साबित हो सकता है मिलते हैं किसी और प्रोग्राम में अपना ख्यार लखिए All the best